दोस्तों, काफ़ी बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है नेशनल स्कॉलरशिप को लेकर। आपको बता दें, नेशनल स्कॉलरशिप के तहत जो केंद्र सरकार द्वारा वैसे तमाम छात्र छात्राओं को पैसा दिया जाता जो प्री मैट्रिक या पोस्ट मैट्रिक के तहत आते हैं। प्री मैट्रिक के अंतर्गत में अगर मान लीजिए आप कक्षा एक से दसवीं तक की पढ़ाई करते हैं, पोस्ट मैट्रिक के तहत अगर आप दसवीं से ऊपर ग्यारहवीं, बारहवीं, बीटेक, एमटेक ऐसे बहुत सारे कोर्स अगर आप करते हैं टॉप लेवल का भी, तो इसमें आपको भारत सरकार आपको प्रोत्साहन राशि के रूप में स्कॉलरशिप देती है। पहले ये स्कॉलरशिप सभी जाति के लिए शुरू नहीं किया गया था और सभी प्रकार के जो स्कॉलरशिप है नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पर शुरू नहीं किया गया था, लेकिन अब सभी प्रकार का स्कॉलरशिप और सभी जातियों के लिए स्कॉलरशिप के लिए आवेदन की जो प्रक्रिया है शुरू कर दी गई है, जिसका अंतिम तिथि भी निर्धारित कर दी गई है। आज के इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस आपको लाइव दिखाएंगे कैसे आप नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल के माध्यम से आप किसी प्रकार के स्कॉलरशिप के लिए किस प्रकार आवेदन करेंगे, जिसकी पूरी जानकारी हम आपको लाइव दिखाएंगे। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो एक लाइक करिए, साथ ही चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए ताकि आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगी। चलते हैं अपने स्क्रीन पर और सारी जानकारी बताते कि कैसे इस स्कॉलरशिप का आपको लाभ लेना है और कब तक आप इसका लाभ ले सकते हैं। दोस्तों, नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पे एकेडमिक ईयर 2022-23 के लिए जितने भी प्रकार के स्कॉलरशिप दिए जा रहे हैं सभी के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। आपको बता दें, इसमें अब सभी प्रकार के स्टूडेंट अप्लाई कर पाएंगे, ओबीसी, एससी, एसटी ऐसे जो भी कैंडिडेट है सभी अप्लाई कर पाएंगे। अब नीचे आएंगे, आपको देखना है कि किस किस प्रकार का स्कॉलरशिप के लिए अभी आवेदन की प्रक्रिया शुरू की गई है और कब इसका अंतिम डेट है वो आप देख सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखिएगा, आप सेंट्रल स्कीम के तहत देखेंगे माइनॉरिटी कम्युनिटी अफेयर्स का एक ऑप्शन मिलेगा, जिसके तहत स्कीम का जो नाम है प्री मैट्रिक है। प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप के तहत आवेदन जो भी कैंडिडेट करेंगे 30/9/2022 तक है। माइनॉरिटी में मतलब वैसे लोग जो माइनॉरिटी कम्युनिटी से आते हैं, जैसे मुस्लिम हो गया, सिख, ईसाई, क्रिश्चियन हो गया, ऐसे लोग इसके लिए आवेदन करेंगे। उसके अलावा भी यहाँ पे देखेंगे जो इस प्रकार के है, जो स्टूडेंट डिसेबल है, किसी भी प्रकार के दिव्यांग है, उनके लिए भी अप्लाई की प्रोसेस शुरू हो चुकी है। उसके बाद माइनॉरिटी ऑफ सोशल जस्टर का है, इसका भी अप्लाई की प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है। Minority of labour and employment है, इसका भी आप देखेंगे अप्लाई की प्रोसेस शुरू हो चुकी है। डिपार्टमेंट ऑफ स्कूल एजुकेशन है, इसका भी प्रोसेस शुरू हो चुकी है, जिसके लिए हमने वीडियो ऑलरेडी आपको बनाया था हायर एजुकेशन वाला, जो कि सेंट्रल सेक्टर स्कीम का है। यानी सभी प्रकार का यहाँ पे देख सकते हैं। उसके अलावा यूजीसी का जो भी स्कीम है, जिसके लिए भी आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, और स्टेट स्कीम के तहत भी देखेंगे तो इसका भी आवेदन जो है काफ़ी सारे जगहों पे शुरू हो चुकी है।
आइए हम बात करते हैं कैसे इसके लिए आवेदन होगा, किस प्रकार आपको फॉर्म को फिलअप करना है, जिसकी पूरी जानकारी आपको इस video में हम कवर करेंगे, इसलिए इस video को अंत तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले गूगल ओपन करेंगे, सर्च करेंगे online update S T M dot in और यहाँ पे आप मोबाइल से करेंगे तो थ्री लाइन मिलेगा और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा अदर का, आप इस पर क्लिक करेंगे। जहाँ पे स्कॉलरशिप का ऑप्शन मिलेगा उस पर क्लिक करेंगे, एक ऑप्शन मिलेगा national scholarship portal online apply 2022, आप इस पर क्लिक करेंगे। जहाँ पे सारी जानकारी बताई गई है, आप चाहे तो इसको रीड कर सकते हैं। नीचे स्क्रॉल करेंगे, डायरेक्ट आपको ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको रिडायरेक्ट करेगा नेशनल स्कॉलरशिप के इस नए वाले पोर्टल पे, जहाँ पे काफ़ी सारे अपडेट किए गए हैं। आप देखेंगे तो काफ़ी सारे ऑप्शन हैं। आपको बता दें यहाँ से वही कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे प्री मैट्रिक या पोस्ट मैट्रिक के अंतर्गत जो सिर्फ एससी कास्ट से आते हैं। अगर आप एससी के अलावे अदर कैटेगरी से आते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करके इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और अदर स्कीम के लिए भी आप यहाँ से अप्लाई करेंगे। ओके वाले पे क्लिक करेंगे, सारा टर्म्स एंड कंडीशन खुलेगा जो कि फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए रहेगा। तो सारा डिटेल आप यहाँ से रीड करेंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, कंटिन्यू का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आपके सामने फ्रेश रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलेगा जो कि एकेडमिक ईयर 22-23 के लिए रहेगा। सबसे पहले आप अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे, साथ ही जो स्कॉलरशिप है किस प्रकार का लेना है, जैसा क्लियर मेंशन किया गया कि प्री मैट्रिक के अंतर्गत जैसे कक्षा वन से लेकर दस तक आता है, वही पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के तहत जितने भी टॉप क्लास के स्टूडेंट है या ग्रेजुएशन के स्टूडेंट है, पीजी के स्टूडेंट है, ऐसे जो भी स्टूडेंट है जो ग्यारहवीं बारहवीं से ऊपर पढ़ते हैं तो आप पोस्ट मैट्रिक को सेलेक्ट करेंगे। साथ ही स्टूडेंट का जो भी नाम होगा आप डालेंगे, नाम उनके मार्कशीट के अनुसार होगा। योजना का जो प्रकार है आपको स्कॉलरशिप सेलेक्ट करना है। डेट ऑफ बर्थ यहाँ कैलेंडर आपको मिलता है। सबसे पहले क्या करेंगे, डेट ऑफ बर्थ में जो भी आपका ईयर होगा उसको डालेंगे, फिर मंथ, जैसे मंथ पहले डेट मंथ और ईयर को डालेंगे, उसके बाद आपका जेंडर जो भी होगा सिलेक्ट करेंगे, फिर जो भी मोबाइल नंबर अवेलेबल होगा उसको डालेंगे, एक ईमेल आईडी को डालेंगे, आईएफएससी कोड यहाँ पे आपको डालना है। आईएफएससी कोड डालते ही नीचे देखेंगे आपका बैंक का नाम आ जाएगा और किस बैंक का आपका अकाउंट है और उसका पता क्या है वो आ जाएगा। यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर डालना है, उससे अकाउंट नंबर को कंफर्म करना है। नीचे देखेंगे पहचान का विवरण है, जहाँ पे आप आधार नंबर भी प्रोवाइड कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों का आधार कार्ड में नाम कुछ और है और सर्टिफिकेट पे नाम कुछ और है, तो उस कंडीशन में आप यहाँ से बैंक पासबुक भी या बैंक अकाउंट नंबर भी आप प्रोवाइड कर सकते हैं। आधार कार्ड को आप अपडेट भी करवा कर बाद में इसका डिटेल आप डाल सकते हैं। कैप्चा को यहाँ पे डालना है, फिर एक ऑप्शन मिलता है रजिस्टर का, आप इस पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद इस प्रकार एक आपको स्टूडेंट एप्लीकेशन आईडी मिलेगा। इस आईडी को आपको क्या करना है, कॉपी करके आपको नोट डाउन करके रख लेना है। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है कंटिन्यू का, इस पर क्लिक करेंगे। अब आपको वो आईडी और पासवर्ड आपके मोबाइल नंबर पर भी भेजा जाएगा। आईडी आपको यहाँ पे जो मिला है वही रहेगा, पासवर्ड आपका डेट ऑफ बर्थ हो जाता है, तो उस पासवर्ड को डालेंगे, जो पासवर्ड आपको मिला है या अपना डेट ऑफ बर्थ को डालेंगे। फिर नीचे में एक कैप्चा मिलेगा, उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही लॉगिन पे आप क्लिक करेंगे, जो मोबाइल नंबर आप दिए होंगे उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी डालने के बाद कंफर्म पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको पासवर्ड चेंज करने की आवश्यकता पड़ेगी। पासवर्ड इसी प्रकार चेंज होगा, जैसे एक आपको छोटा लेटर, एक बड़ा लेटर, एक अंक, जैसे जीरो से नाइन के बीच में एक सिंबल होना चाहिए। उसके बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। इस प्रकार आपका पासवर्ड सक्सेसफुल चेंज होगा। उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा एप्लीकेशन फॉर्म, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद स्टूडेंट का जो भी डिटेल आपने पहले से फिलअप किया था उस सभी डिटेल को यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ से अपना जाति को सिलेक्ट करेंगे, फादर का नाम डालना है इस कॉलम में, फिर मदर का नाम जो भी होगा इस कॉलम में डालना है, अपना इनकम डालना है। यहाँ पे जहाँ भी आपने एडमिशन लिया उसका क्या एकेडमिक ईयर है उसको डालना है। फिर यहाँ पे आपका रोल नंबर जो मिला होगा जहाँ भी आपने एडमिशन लिया वो डालना है, अपना सेक्शन को डालना है। और यहाँ पे देखेंगे आपसे पूछा जाता है कि प्रेजेंट क्लास कोर्स के बारे में पूछा जा रहा है कि प्रेजेंट में आप क्या कर रहे हैं, उस कोर्स को यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। साथ ही प्रेजेंट जो कोर्स कर रहा है किस ईयर में आप अभी फिलहाल पढ़ाई कर रहे हैं उसको यहाँ पे आप बताएंगे। उसके बाद मोड ऑफ स्टडी आपको सिलेक्ट करना है, तो यहाँ पे रेगुलर फुल टाइम ही आपको सेलेक्ट करना है। प्रेजेंट क्लास जब आपका स्टार्ट हुआ होगा वो डेट को आपको यहाँ पे डालना है। फिर आपने जो प्रीवियस ईयर्स जो भी पढ़ाई कंप्लीट किया होगा, जैसे अगर इलेवेंथ में एडमिशन लिया तो टेंथ आपने पास किया होगा तो किस बोर्ड से आपने किया होगा उस बोर्ड को यहाँ से आपको सेलेक्ट करना होगा। और यहाँ पे आपको बताना होगा कि पहले प्रीवियस में आपने किस कोर्स को कंप्लीट किया, टेंथ या ट्वेल्थ को किया है, उसका जो भी ईयर होगा परसेंटेज बताएंगे, ये सभी डिटेल को डालना है। अगर आपने ट्वेल्थ कंप्लीट कर लिया तो ट्वेल्थ का डिटेल डालेंगे, अन्यथा इसको आपको ब्लैंक छोड़ देना है। चीज़ स्पष्ट मेंशन है, अगर नहीं लेगा तो रोल कोड के साथ रोल नंबर को आपको डालना है ट्वेल्थ का डिटेल जब आप डालेंगे तो। उसके बाद पिताजी क्या करते हैं उसको यहाँ से सिलेक्ट करना है। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद स्कॉलरशिप को यहाँ से सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ से बोनाफाइड सर्टिफिकेट आपको डाउनलोड करना होगा। बोनाफाइड को यहाँ से फिलअप करके जिस इंस्टीट्यूट से आप पढ़ाई कर रहे होंगे वहाँ से इसको वेरीफाई करवा कर फिर से अपलोड करके ही फाइनल सबमिट करना है। तो अभी बोनाफाइड को आप डाउनलोड कर ले। उसके बाद इतने सारे सर्टिफिकेट को आपको अपलोड करने की आवश्यकता है, जैसे डोमिसाइल सर्टिफिकेट, आपका फोटो है, आपका डिक्लेरेशन फॉर्म है, आपका फी स्ट्रक्चर है, ये कुछ डिटेल है, इनकम सर्टिफिकेट है, बोनाफाइड सर्टिफिकेट है, इस सभी को आपको अपलोड करने की आवश्यकता पड़ेगी, तब जाकर आपका फॉर्म फाइनल सबमिट होता है। तो अभी ये सभी डॉक्यूमेंट को हम रेडी करते हैं, फाइनल सबमिट नहीं करेंगे।
तो दोस्तों ये एक कंप्लीट प्रोसेस था नेशनल स्कॉलरशिप का ऑनलाइन आवेदन करने का और इसका लाभ लेने का। हमने कंप्लीट जानकारी आपके साथ साझा किया। फिर भी कोई डाउट है या आप कंफ्यूजन है तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।